Hello and नमस्ते everyone, it's me Sagar from Light Up Asia Nepal. आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं आप ही के channel the SB07 Lifestyle में। आज एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ आप सभी के सामने आ गया हूं। दरअसल ये वीडियो जो है कल रात को ही आ गया था, लेकिन मैं जॉब में थका हुआ घर आया था तो मैं सो गया था, तो मुझे पता नहीं चला कि ये वीडियो कल रात को आ गया है। एक्चुअली ये वीडियो जो है प्रशांत सर जी के World Affairs पर आया हुआ है। वीडियो का टॉपिक जो है Russia declares that it will not help India against Taliban in Afghanistan. तो Russia ने काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट दे दिया है कि वो इंडिया को हेल्प नहीं करेगा Taliban के अगेंस्ट में। तो इसमें पूरे बात क्या है, क्या मामला है, इस वीडियो को देखने के बाद ही पता चलेगा। तो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ साथ अभी तक आपने हमारे ब्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके ब्लॉगिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ब्लॉगिंग चैनल का लिंक जो है फर्स्ट कमेंट में पिन किया हुआ मिलेगा, तो जाके भाई को सपोर्ट करो यार। तो चलिए दोस्तों, without wasting any time let's jump to the video.
Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं prashant Dhawan। नाउ आज के समय भारत के लिए सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि Taliban लाइन ऑफ कंट्रोल के सिर्फ 400 किलोमीटर दूर है। तो कोई बड़ी बात नहीं, आने वाले कुछ महीनों में, 2-3 महीनों में यहाँ से बहुत सारे जो मिलिटेंट्स हैं ये कश्मीर में भी आना स्टार्ट कर दे, या फिर जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसके आसपास फायरिंग भी ये स्टार्ट कर सकते हैं ओकेजनल बेसिस पर। और ऐसा नहीं है कि इंडिया सिर्फ अकेला देश है जो Taliban को लेकर काफ़ी हद तक कंसर्न्ड है। इवन इसराइल में अब डिस्कशन स्टार्ट हो चुके हैं कि अगर Afghanistan में Taliban कंप्लीटली कब्जा कर लेता है तो इससे काफ़ी बल मिलेगा हमास और हिजबुल्लाह को, और इससे इसराइल पर भी हो सकता है कि अटैक काफ़ी हद तक बढ़े। क्योंकि यहाँ पे आपको समझना होगा, हम यहाँ पर इस वक्त देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ा देश जिसकी आबादी 3 करोड़ से ऊपर है, वहां पर Taliban कब्जा कर रहा है। ना Taliban अपने आप में कुछ हद तक बिखरा सा हुआ है। Taliban का पहली बात तो कोई संविधान नहीं है, कोई इनके प्रॉपर आइडियल्स नहीं है, इनका जो कोर बिलीफ है ये है रिलीजियस फंडामेंटलिज्म। तो चांसेस बहुत हाई है कि इस 3 करोड़ की आबादी में से बहुत से लोग in the future religious fundamentalism की वजह से इसराइल पे अटैक कर सकते हैं, कश्मीर पे अटैक कर सकते हैं, और हू नोज, हो सकता है कि 9/11 जैसा फिर से एक टेररिस्ट अटैक अटेम्प्ट किया जाए यूएसए के ऊपर। तो रिसेंटली इंडिया की कोशिश यहाँ पर यह थी कि Taliban इंडिया की बॉर्डर के करीब जो तजिकिस्तान की बॉर्डर है वहां पर सिंस रशियन फोर्सेस डिप्लॉय हो चुकी है। अगर यहाँ पे आप देखें ये तजिकिस्तान है, ये यहाँ पे यहाँ से स्टार्ट होता है कश्मीर, और ये यहाँ पे Afghanistan की बॉर्डर है। तो सिंस यहाँ पे Russia की फोर्सेस ऑलरेडी डिप्लॉयड हैं, इंडिया की कोशिश यहाँ पर यह थी कि Russia के साथ हम कोऑपरेशन करके जो नॉर्दर्न एरिया है यहाँ पे Afghanistan का, ये कंट्रोल में रखे, ये कंप्लीटली Taliban के हाथ में ना चला जाए। इसके लिए हमारे विदेश मंत्री रिसेंटली Russia भी गए थे, यहाँ पर उन्होंने बात करी Afghanistan के इशू को लेकर, Taliban के इशू को लेकर। मगर अब अचानक से Russia की तरफ से एक स्टेटमेंट आई है, उन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि कोई भी मिलिट्री टाई अप हम भारत के साथ नहीं करेंगे Afghanistan इशू को लेकर। ये जो स्टेटमेंट है मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा टू द पॉइंट है, काफ़ी हद तक कोल्ड भी है और जो भी इंडिया की यहाँ पर उम्मीद थी Russia से, इसको काफ़ी हद तक डिस्ट्रॉय भी कर देती है। इन्होंने यहाँ पर कई बातें बोली है। एक तो यह है कि इंडिया के साथ मिलिट्री कोई हमारा टाई अप होगा नहीं, तो इसका मतलब यह है कि नॉर्दर्न अलायंस के फॉर्म होने के चांसेस काफ़ी हद तक कम हो गए हैं। उसके अलावा इन्होंने यहाँ पर यह भी ऐड किया है कि भारत को स्वीकार करना होगा कि Taliban एक रियलिटी है, एक सच्चाई है, और घूम फिर के India should decide its own role, you are on your own, मतलब कि खुद अपना देखो, हमसे ज़रा उम्मीद मत करना कि Afghanistan इशू को लेकर हम आपके साथ ज़्यादा कोऑपरेशन करेंगे। ना अब यहाँ पे आप पूछेंगे वेट, Russia ने Afghanistan के बिल्कुल पास में अपनी फोर्सेस क्यों डिप्लॉय कर रखी है जब ये यहाँ पर इंडिया को कह रहे हैं कि हम यहाँ पे कोई मिलिट्री इन्वॉल्वमेंट नहीं चाहते और हम आपके साथ कोई ज़रा कोऑपरेशन नहीं करेंगे Taliban को कंटेन करने के लिए। इसका रीज़न देखो, यहाँ पर उन्होंने ये बताया है, ये सारी स्टेटमेंट बाय द वे है of the Russian deputy head of mission in India. इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया यहाँ पर कि हमारे पास बिल्कुल काफ़ी एक्सपीरियंस है Afghanistan को लेकर, मगर हम कोई फॉरेन मिलिट्री इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर नहीं करने वाले। जो हमने बॉर्डर के आसपास अपनी सेना इकट्ठा करी है, ये सिर्फ सी एस टी ओ के अंडर जो हमारी कंपल्शंस है, जो हमारी जिम्मेदारी है, उसको हम पूरा कर रहे हैं। सी एस टी ओ आपको पता होगा, ये है कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये एक तरीके से आप कह लीजिए Russia का नेटो है। इसमें टोटल आपको मिलेंगे छह देश, और सी एस टी ओ के हिसाब से अगर आप इनमें से किसी भी कंट्री पर अटैक करते हैं तो मतलब कि आपने छः के छः देशों पर अटैक कर दिया है। मगर ऑब्वियसली यहाँ पर सिर्फ एक ही देश है जिसकी एक प्रॉपर आर्मी है, जिसकी एक प्रॉपर मिलिट्री है, और वो देश है Russia. तो ये आप कह सकते हैं एक इनफॉर्मल सा एग्रीमेंट है Russia और इन सब कंट्रीज के बीच में, जिसके अंडर Russia ने यह कहा है कि आपकी सिक्योरिटी रशियन फेडरेशन संभालेगा। तो इसलिए Russia ने यहाँ पर यह कहा है कि सी एस टी ओ के अंडर बिल्कुल हम तजिकिस्तान के यहाँ पे इकट्ठा हो गए हैं, मगर इसका मतलब ये मत समझ लेना कि यहाँ पे अगर कल को कश्मीर की तरफ बहुत सारे मुजाहिदीन जा रहे हैं या फिर Taliban और कुछ करता है पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए इन द कश्मीर रीजन, तो उसको हम रोकने वाले हैं। और फाइनली इन्होंने एक और बात यहाँ पर यह भी ऐड करी है कि इंडिया को एक्सेप्ट करना होगा Taliban को। ना इंडिया Taliban को एक्सेप्ट कैसे करेगा, इसका इन्होंने यहाँ पे तर्क ये दिया है कि देखो इंडिया में ना आप लोग Taliban को मान के चल रहे हो जैसे कि ये इस्लामिक स्टेट है। ये लोग यहाँ पर ये कह रहे हैं कि Taliban आईसिस नहीं है, Taliban को कंपेयर करना है तो हिजबुल्लाह से कंपेयर करो। आपको पता होगा लेबनान में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप है हिजबुल्लाह। हिजबुल्लाह की प्रेजेंस आपको मिलेगी लेबनान के पार्लियामेंट में, इनकी गवर्नमेंट की फंक्शनिंग में। और हिजबुल्लाह को ऐसा नहीं है कि यूएस या फिर वेरियस और कंट्रीज एक आतंकवादी संगठन मानती है। हाँ, हिजबुल्लाह की कुछ मिलिट्री विंग है जिसको यूरोपियन यूनियन कहता है कि ये है एक आतंकवादी संगठन। तो Russia ने यहाँ पर यह कहा है कि Taliban को मान लो कि ये हिजबुल्लाह जैसा है, इनसे आप बातचीत कर सकते हैं और अपना बातचीत वगैरह करके इनसे आप सोल्यूशन निकालिए, हमसे एक्सपेक्ट मत करिए यहाँ पर कि हम इन पर बॉम्बिंग करेंगे आपके लिए।
ना यहाँ पे आप लोग पूछेंगे कि Russia का ये स्टांस क्यों है, इसका रीज़न क्या है, क्या हम वेपन्स कम परचेज कर रहे हैं Russia से? देखिए नहीं, हालांकि वो भी एक रीज़न हो सकता है नाराज़गी का, मगर यहाँ पे हम प्राइमरली फोकस करें अगर Afghanistan में, तो Russia ने बिल्कुल ताजिकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे फोर्सेस तो डिप्लॉय किए हैं, मगर Russia इंटरनली आप अगर देखो तो बिल्कुल यही चाहता है कि Afghanistan में Taliban का कब्जा पूरा हो जाए और उसके बाद Taliban के साथ Russia के न्यूट्रल रिलेशंस हो, ना ज़रा फ्रेंडली हो, ना इनके ये एनिमी बन जाएं। और इसलिए आपने ये भी देखा होगा कि Russia ओपनली अभी के लिए जो अशरफ गनी की सरकार है Taliban में, जो कैसे भी करके जो कैपिटल है इसको पकड़ के बैठी है, इसकी भी आलोचना कर रही है, इसको कह रही है कि ये सरकार हिपोक्रेटिकल है और इनको जल्द से जल्द बातचीत शुरू करनी चाहिए Taliban के साथ। तो in very simple words, Russia बिना बात पे Taliban के अगेंस्ट कोई एनिमिटी नहीं मोड़ लेगा। जो इनका यहाँ पे मूव है नियर तजिकिस्तान, ये एक डिफेंसिव मूव है फॉर वर्स्ट केस सिनेरियो के कल को अगर मान लो Taliban बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है तो उस वक्त एटलीस्ट जो सी एस टी ओ कंट्रीज हैं उनको ये डिफेंड करेंगे। मगर इंडिया को यहाँ पे सोचना होगा कि अगर Russia के साथ कोऑपरेशन करके हम Taliban को नहीं रोक पाएंगे तो हमारे पास अगले ऑप्शन यहाँ पर क्या आते हैं। परहैप्स हम यहाँ पे बात कर सकते हैं इसराइल के साथ। हालांकि इसराइल ज्योग्राफिकली बहुत ज़्यादा दूर है, मगर इसराइल को भी यहाँ पर पता है कि Afghanistan में Taliban की राइज की वजह से हमास और हिजबुल्लाह भी स्ट्रांग होंगे। तो कहीं ना कहीं देखिए एक कोalition फॉर्म होगा, यहाँ पे कंट्रीज इकट्ठा आएंगी और फिर से Taliban को कंटेन करने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि अभी जिस तरीके से Taliban यहाँ पे एक्ट कर रहा है, आ, कोई यहाँ पे इंप्रूवमेंट के साइन नहीं दिख रहे कि ये लोग प्रॉपर तरीके से गवर्नमेंट यहाँ पे चलाएंगे और ये आतंकवाद नहीं फैलाने वाले। प्रॉब्लम्स के साइन साफ साफ यहाँ पे दिख रहे हैं। इवेंचुअली एक ना एक ग्रुप जरूर फॉर्म होगा Afghanistan में Taliban के इशू को रिजॉल्व करने के लिए। खैर ये अभी के लिए एक न्यूज एंड ट्रांजिशन है, इस पर जो भी अभी डेवलपमेंट्स आएंगी उस पर मैं अपडेटेड वीडियोस आपके लिए ले आऊंगा।
गाइस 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 जैसे कि आपने देखा यहाँ पर फाइनली वीडियो खत्म भी हो चुका है। तो आपको एक्चुअली मामला पता चल गया होगा Russia ने क्यों ऐसा स्टेटमेंट दिया। जैसे कि प्रशांत सर जी ने कहा हाँ इंडिया अभी आत्मनिर्भर की तरफ आगे बढ़ रहा है, तो ज़्यादा वेपन Russia के साथ नहीं खरीद रहा, तो वो भी एक वजह हो सकती है कि Russia इंडिया से गुस्सा है। लेकिन मुझे समझ नहीं आता यार, सारे के सारे कंट्री जब इंडिया के खिलाफ थे तब Russia ही एक ऐसा कंट्री था जब इंडिया का वो साथ दे रहा था, तो अभी वैसा स्टेटमेंट क्यों दे रहा है ये मेरे समझ के ऊपर से है यार। बाकी आप लोगों का कुछ बात पता है इस बारे में तो comment करके बता सकते हो, कैसा स्टेटमेंट दे दिया यार। आप अपना खुद देखो, हमसे ज़्यादा उम्मीद मत रखो। ये भी कोई बात होती है क्या एक दोस्त कंट्री का? तो मैं अपने इंडियन व्यूअर्स को यही कहना चाहता हूँ कि जो फ्यूचर में होने वाला है ना, जैसे कि यहाँ पर अंदाज़ा लगाया जा सकता है Taliban जो है वो कश्मीर में हमला कर सकता है, इजराइल में हमला कर सकता है, यूएसए में भी फिर से हमला कर सकता है। तो इन सब को देखकर इंडिया को आगे से ही प्रिपेयर होना होगा। अगर वो लोग कुछ भी करेंगे तो हम ऐसे उनको मुंह तोड़ जवाब देंगे, हमारे साथ Russia नहीं रहेगा, हमारे आर्मी के साथ रशियन आर्मी कोऑपरेट नहीं करेंगे। एक हिसाब से आप मान सकते हो रख Russia जो है वो हमारे पक्ष में नहीं रहेगा। तो इस टाइप से सोचकर इंडिया को ऑलरेडी प्रिपेयर होना होगा। हाँ, वो ऐसा कुछ करेंगे तो ऐसे हम उसको झपेट लेंगे, यही आप सभी को कहना चाहता हूँ। बाकी आप लोगों का राय विचार क्या है इस वीडियो के ऊपर कमेंट करके बता सकते हो। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय नेपाल, जय हिंद।